अध्याय 5, निवेशकों के 5 स्तर। निवेश वित्त स्वतंत्रता की कुंजी है। मेरे गरीब डैडी अक्सर कहते थे, निवेश करना जोखिम भरा है। मेरे अमीर डैडी अक्सर कहते थे, वित्तीय दृष्टि से अशिक्षित होना जोखिम भरा है। आज ज़्यादातर लोग जानते हैं कि उन्हें निवेश करना चाहिए। समस्या यह है कि मेरे गरीब डैडी जैसे ज़्यादातर लोग यह मानते हैं कि निवेश करना जोखिम भरा है, और अगर आपके पास वित्तीय शिक्षा, अनुभव और मार्गदर्शन नहीं हो तो यह सचमुच जोखिम भरा होता है। निवेश करना सीखना महत्वपूर्ण है क्योंकि निवेश ही वित्तीय स्वतंत्रता की कुंजी है। उन लोगों के साथ 5 चीज़ें होती हैं जो निवेश नहीं करते हैं या खराब तरीके से निवेश करते हैं। वे जीवन भर कड़ी मेहनत करते हैं। वे ज़िंदगी भर पैसों की चिंता करते हैं। वे अपनी परवाह के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं, जैसे परिवार, कंपनी या सरकार की पेंशन। उनके जीवन की सीमाएं पैसों से तय होती हैं। वे यह नहीं जान पाते कि सच्ची स्वतंत्रता क्या है। अमीर डैडी अक्सर कहते थे, जब तक तुम वित्तीय स्वतंत्रता हासिल नहीं कर लेते तब तक तुम सच्ची स्वतंत्रता को कभी पहचान नहीं पाओगे। इससे उनका मतलब यह था कि निवेश करना सीखना किसी पेशे को सीखने से ज़्यादा महत्वपूर्ण था। उन्होंने कहा था, जब तुम कोई पैसा सीखते हो, मान लो कि डॉक्टर का, तो तुम यह सीखते हो कि पैसों के लिए कैसे काम करना है। निवेश करना सीखने में तुम यह सीखते हो कि पैसे से अपनी खातिर काम कैसे कराना है। जिस पल तुम पैसे से अपनी खातिर काम करा लेते हो, तुम्हारे पास अपनी स्वतंत्रता का तुम्हारा टिकट आ जाता है। उन्होंने यह भी कहा, जितना ज़्यादा पैसा तुम्हारे लिए काम करता है, तुम उतना ही कम टैक्स देते हो, बशर्ते तुम सच्चे निवेशक हो। निवेश करना सीखना। मेरे अमीर डैडी मुझे 9 साल की उम्र से ही आई क्वाड्रेंट के लिए तैयार कर रहे थे। मुझे सिखाने के लिए वे मोनोपोली खेल का इस्तेमाल करते थे। वे बार बार कहते थे, मोनोपोली के खेल में दौलत का बहुत बड़ा फॉर्मूला छिपा हुआ है। हमेशा इस फॉर्मूले को याद रखना। 4 हरे मकान, एक लाल होटल। मोनोपोली का खेल कैश फ्लो का खेल है। मिसाल के तौर पर, अगर आपके पास अपने स्वामित्व की किसी जायदाद का एक हरा मकान था और आपको $10 मिलते थे, तो आपके पास $10 प्रति माह का कैश फ्लो होता था। 2 मकान $20, 3 मकान $30 और लाल होटल $50। ज़्यादा हरे मकानों और ज़्यादा लाल होटलों का मतलब था ज़्यादा कैश फ्लो, कम काम, कम टैक्स और ज़्यादा स्वतंत्रता। एक आसान खेल, लेकिन एक महत्वपूर्ण सबक। अमीर डैडी असली ज़िंदगी में मोनोपोली का खेल खेलते थे। वे अक्सर अपने बेटे के साथ मुझे भी अपने हरे मकान दिखाने ले जाते थे। हरे मकान जो एक दिन वाइकिकी के बीच पर एक बड़े लाल होटल में बदल जाएंगे। जब मैं बड़ा हुआ और मैंने अमीर डैडी को असली ज़िंदगी में मोनोपोली का खेल खेलते देखा, तो मैंने निवेश के बारे में कई मूल्यवान सबक सीखे। उन सबकों में से कुछ ये हैं। निवेश जोखिम भरा नहीं है। निवेश मज़ेदार है। निवेश आपको बहुत बहुत अमीर बना सकता है। ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि निवेश आपको स्वतंत्र कर सकता है आजीविका कमाने के संघर्ष और पैसे कमाने की चिंता से। दूसरे शब्दों में, अगर आप स्मार्ट हैं तो आप ज़िंदगी भर के लिए कैश फ्लो की पाइपलाइन कह सकते हैं। एक ऐसी पाइपलाइन जो आपकी जेब में नकदी बहा कर लाती रहेगी, चाहे अच्छा समय हो या बुरा, चाहे बाजार गिर रहा हो या चढ़ रहा हो। आपका कैश फ्लो मुद्रास्फीति के साथ साथ अपने आप बढ़ेगा और इसकी बदौलत आप टैक्स भी कम देंगे। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि रियल एस्टेट ही निवेश करने का एकमात्र तरीका है। मैंने तो सिर्फ मोनोपोली के खेल का उदाहरण यह बताने के लिए दिया है कि अमीर किस तरह अमीर बनते हैं। कोई व्यक्ति डिविडेंड के जरिए शेयरों से कमा सकता है, या फिर ब्याज के जरिए बॉन्डों से आमदनी कमा सकता है, या फिर रॉयल्टी के जरिए तिल से आमदनी कमा सकता है, या फिर पुस्तकों से और पेटेंट से आमदनी कमा सकता है। दूसरे शब्दों में वित्तीय स्वतंत्रता के कई रास्ते हैं। वित्तीय विशेषज्ञ। दुर्भाग्य से स्कूलों में वित्तीय शिक्षा नहीं मिलने के कारण ज़्यादातर लोग अंधों की तरह अपना पैसा उन लोगों के हवाले कर देते हैं जिन्हें वे वित्तीय विशेषज्ञ मानते हैं, जैसे बैंकर, वित्त नियोजक और शेयरों के दलाल। दुर्भाग्य से इन विशेषज्ञों में से ज़्यादातर आई क्वाड्रेंट के सच्चे निवेशक नहीं होते हैं। ज़्यादातर तो ई क्वाड्रेंट के कर्मचारी होते हैं जो वेतन के लिए काम करते हैं, या एस क्वाड्रेंट में काम करने वाले सेल्फ एम्प्लॉय वित्तीय सलाहकार होते हैं जो फीस और कमीशन के लिए काम करते हैं। ज़्यादातर विशेषज्ञ काम करना बंद नहीं कर सकते सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके पास ऐसे निवेश नहीं है जो उनकी खातिर काम कर रहे हों। वॉरेन बफे ने कहा था, वॉल स्ट्रीट एकमात्र जगह है जहां लोग रोल्स रॉयल में बैठकर उन लोगों से सलाह लेने आते हैं जो सबवे से यात्रा करते हैं। अगर लोगों के पास मौजूद वित्तीय शिक्षा नहीं है तो वे यह नहीं समझ सकते कि उनका वित्तीय सलाहकार सेल्समैन है या धोखेबाज है, मूर्ख है या जीनियस है। याद रखें, सभी धोखेबाज अच्छे लोग दिखते हैं। आप जो सुनना चाहते हैं अगर वे वही बोलते हैं तो वे आपको अच्छे लगेंगे। अगर वे ऐसा नहीं करें तो आप उनकी बात सुनेंगे ही नहीं। सेल्स पर्सन होने में कोई बुराई नहीं है। हम सभी कुछ न कुछ बेचते हैं, लेकिन जैसा वारेन बफे कहते हैं, कभी किसी बीमा सेल्समैन से यह पूछें कि क्या आपको बीमे की ज़रूरत है। जब बात पैसे की आती है तो कई लोग कुछ भी कहने और बेचने के लिए उतावले रहते हैं ताकि वे आपकी जेब में हाथ डाल सकें। रोचक बात यह है कि ज़्यादातर निवेशक उस व्यक्ति से कभी नहीं मिलते जो उनका पैसा ले रहा है। ज़्यादातर पश्चिमी देशों में कर्मचारियों का पैसा अपने आप उनके वेतन से काट लिया जाता है, उसी तरह जिस तरह आयकर विभाग आय वसूलता है। अमेरिका में कई कर्मचारी अपने नियोक्ता को अनुमति दे देते हैं कि वह उनका पैसा काटकर उनके 401 अंडर ब्रैकेट के रिटायरमेंट प्लान में जमा कर दें, जो संभवतः रिटायरमेंट के लिए निवेश करने का सबसे बुरा तरीका है। 401 अंडर ब्रैकेट की योजना के अलग अलग देशों में अलग अलग नाम है। जापान में भी इसे 401 अंडर ब्रैकेट के कहा जाता है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में इसे सुपर एजुकेशन प्लान कहा जाता है और कनाडा में इसे RRSP कहा जाता है। 401 अंडर ब्रैकेट के रिटायरमेंट के लिए निवेश करने का सबसे बुरा कारण है। यह कहने के पीछे मेरे कई तर्क हैं।
नंबर 1, टाइम मैगजीन मेरे पक्ष में है। टाइम मैगजीन ने इतने वर्षों में कई लेख छापे हैं जिनमें इतने सारे लोगों के रिटायरमेंट को जोखिम में डालने की बुद्धिमत्ता पर सवाल किया है। टाइम यह भविष्यवाणी कर रही है कि करोड़ों लोग अजनबियों को जिंदगी भर पैसे थमाने के बाद रिटायर होंगे तो उनके पास इतने पैसे नहीं होंगे कि वे रिटायर हो सकें। सामान्य 401 अंडर ब्रैकेट की योजना 80% मुनाफा ले लेती है। निवेशक को 20% मुनाफा मिल सकता है, बशर्ते वह खुशकिस्मत हो। निवेशक 100% पैसा लगाता है और 100% जोखिम लेता है। 401 अंडर ब्रैकेट की योजना 0% पैसा लगाती है और 0% जोखिम लेती है। 401 अंडर ब्रैकेट की कंपनी को हर हाल में पैसे मिलते हैं, चाहे आपको मुनाफा हो रहा हो या घाटा। नंबर 2, 401 अंडर ब्रैकेट के में टैक्स आपके खिलाफ काम करता है। अमेरिका में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर 15% की दर से टैक्स लगता है, लेकिन 401 अंडर ब्रैकेट के लाभों पर लगभग 35% की सामान्य आयकर दर से टैक्स लगता है, जो तीनों प्रकार की आमदनी में सबसे ऊंची दर होती है। सामान्य रूप से अर्जित पोर्टफोलियो निष्क्रिय। यदि आप अपनी 401 अंडर ब्रैकेट की योजना में से अपना पैसा जल्दी निकालना चाहते हैं तो आपको 10% पेनाल्टी टैक्स भी देना पड़ता है। नंबर 3, यदि शेयर बाजार गिर जाता है तो आपके पास कोई बीमा नहीं होता। कार चलाते समय मेरे पास बीमा रहता है ताकि दुर्घटना में काम आए। रियल एस्टेट में निवेश करते समय मेरे पास आग या अन्य आपदाओं का बीमा रहता है, लेकिन 401 अंडर ब्रैकेट के निवेश के पास बाजार की आपदाओं से होने वाले नुकसान को रोकने के लिए कोई बीमा नहीं होता। नंबर 4, 401 अंडर ब्रैकेट के उन लोगों के लिए है जो रिटायर होने के बाद गरीब रहने की योजना बना रहे हैं। इसलिए वित्त नियोजक अक्सर कहते हैं, जब आप रिटायर हो तो आपकी आयकर की दर कम हो जाएगी। वे यह मानकर चलते हैं कि रिटायरमेंट के बाद आपकी आमदनी कम हो जाएगी, इसलिए आपकी आयकर की दर कम हो जाएगी। दूसरी तरफ अगर रिटायर होते वक्त आप अमीर होते हैं और आपके पास 401 अंडर ब्रैकेट के होती है तो आपको रिटायरमेंट के बाद और भी ज़्यादा ऊंची दर से टैक्स देना पड़ सकता है। तो निवेशक निवेश करने से पहले टैक्सों को समझते हैं। ज़्यादातर वित्तीय सलाहकारों और पेंशन फंड मैनेजर के बारे में दुखद सत्य यह है कि वे निवेशक नहीं हैं। ज़्यादातर तो एक क्वाड्रेंट में काम करने वाले कर्मचारी हैं। सरकारी पेंशन और यूनियन पेंशन भारी मुश्किल में है और इसका एक कारण यह है कि इन कर्मचारियों को निवेशक बनने के लिए प्रशिक्षित नहीं किया गया है। ज़्यादातर के पास असली ज़िंदगी की वित्त शिक्षा ही नहीं होती है। स्थिति और भी बदतर होती जाती है क्योंकि ज़्यादातर वित्तीय विशेषज्ञ अशिक्षित निवेशकों को यह सलाह देते हैं कि शेयरों, बॉन्डों और म्यूचुअल फंडों के अच्छी तरह डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में लंबे समय तक निवेश करो। ये वित्तीय विशेषज्ञ आपको ऐसा करने की सलाह क्यों देते हैं जो एक क्वाड्रेंट के कर्मचारी या एस क्वाड्रेंट के सेल्फ एम्प्लॉय होते हैं, लेकिन आई क्वाड्रेंट के निवेशकों का नकाब ओढ़े रहते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्हें इस बात के लिए भुगतान नहीं मिलता है कि वे आपको कितना मुनाफा करा कर देते हैं। उन्हें तो इस बात के लिए भुगतान मिलता है कि लंबे समय में आप कितना पैसा उनके हाथों में सौंपते हैं। आपका पैसा जितने लंबे समय तक उनके यहाँ रहेगा, उन्हें उतना ही ज़्यादा भुगतान मिलेगा। सच्चाई यह है कि असली निवेशक अपने पैसों को कहीं पर लंबे समय तक नहीं रखते हैं, वे अपने पैसों को चलाते रहते हैं। इस रणनीति को धन की गति कहा जाता है। सच्चे निवेशक का पैसा हमेशा इधर से उधर घूमता रहता है, नई संपत्तियों को हासिल करता है और फिर उससे भी ज़्यादा संपत्तियों को हासिल करने के लिए गतिशील हो जाता है। केवल नौसिखिए लोग ही अपने पैसे को लंबे समय तक एक जगह पर रखते हैं। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि 401 अंडर ब्रैकेट की योजनाएं बुरी होती, हालांकि मैं तो कभी उनमें निवेश करना पसंद नहीं करूँ। मेरे लिहाज से वे बहुत ज़्यादा महंगी, बहुत ज़्यादा जोखिम भरी, बहुत ज़्यादा कर कुशल और निवेशक के लिए अन्यायपूर्ण है। मैं तो बस इतना कहना चाहता हूँ कि निवेश करने के इससे बेहतर तरीके मौजूद हैं, हालांकि उनके लिए आपको वित्त शिक्षा की जरूरत होती है। सर्वश्रेष्ठ निवेशक क्या है? औसत निवेशक यह नहीं जानता कि कैश फ्लो के लिए निवेश करने और कैपिटल गेन के लिए निवेश करने में क्या फ़र्क होता है। ज़्यादातर निवेशक कैपिटल गेन के लिए निवेश करते हैं, यानी वे यह उम्मीद और दुआ करते हैं कि उनके खरीदे हुए शेयर या मकान का भाव बढ़ जाए। जब तक आपकी आमदनी खर्च से ज़्यादा हो, तब तक आपका निवेश एक अच्छा निवेश है। यह ध्यान रखें कि संपत्ति की श्रेणी किसी व्यक्ति को अमीर या गरीब नहीं बनाती है। मिसाल के तौर पर जब कोई व्यक्ति पूछता है क्या रियल एस्टेट एक अच्छा निवेश है, तो मैं जवाब देता हूँ, मैं नहीं जानता, क्या आप अच्छे निवेशक हैं? या अगर वे पूछते हैं क्या शेयर अच्छा निवेश है, एक बार फिर मेरा जवाब वही रहता है, मैं नहीं जानता, क्या आप अच्छे निवेशक हैं? मेरा मुद्दा यह है कि निवेश या संपत्ति की श्रेणी कभी महत्वपूर्ण नहीं होती। सफलता या असफलता, दौलत या गरीबी पूरी तरह से इस बात पर निर्भर करती है कि निवेशक कितना चतुर है। तो निवेशक शेयर बाजार में करोड़ों कमा सकता है, दूसरी तरफ नौसिखिया करोड़ों गंवा सकता है। दुखद बात यह है कि ज़्यादातर लोग यह नहीं सोचते हैं कि निवेश करना सीखना महत्वपूर्ण है। इसलिए ज़्यादातर लोग यह विश्वास करते हैं कि निवेश करना जोखिम भरा है और वे अपना पैसा विशेषज्ञ के सुपुर्द कर देते हैं, जिनमें से ज़्यादातर दरअसल निवेशक नहीं होते बल्कि सेल्स पीपल होते हैं जो पैसे बनाते हैं, चाहे निवेश का पैसा बढ़े या डूब जाए। निवेशकों के 5 प्रकार। कई क्वाड्रेंट में निवेशकों के 5 प्रकार या स्तर होते हैं। स्तर 1, शून्य वित्तीय वृद्धि स्तर। दुखद बात यह है कि अमेरिका में, जो कभी संसार का सबसे अमीर देश, आधी जनसंख्या आई क्वाड्रेंट के सबसे निचले स्तर पर है। सरल भाषा में कहा जाए तो उनके पास निवेश करने के लिए कुछ भी नहीं है। कुछ लोग बहुत सारे पैसे कमाने के बावजूद इसी श्रेणी में आते हैं। वे खूब कमाते हैं, लेकिन वे जितना कमाते हैं उससे ज़्यादा खर्च कर देते हैं। मेरा एक दोस्त बहुत अमीर दिखता है। उसके पास रियल एस्टेट ब्रोकर का अच्छा काम, सुंदर पत्नी और 3 बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं। वे एक सुंदर मकान में रहते हैं जो सैन डिएगो में प्रशांत महासागर के पास है। वह और उनकी पत्नी महंगी यूरोपीय कार चलाते हैं। जब उनके छोटे बेटे बेटी पर्याप्त बड़े हो गए तो वे भी महंगी कार चलाने लगे।
वे काफ़ी अच्छे दिखते थे, लेकिन उन पर बुरा कर्ज था। वे अमीर दिखते थे, लेकिन वे ज़्यादातर गरीब लोगों से भी ज़्यादा गरीब थे। आज की तारीख में वे बेघर हैं। जब रियल एस्टेट बाजार टूटा तो वे भी टूट गए। वे उस सारे कर्ज का ब्याज भी नहीं चुका सकते थे। जवानी में इसी दोस्त ने बहुत सारे पैसे कमाए थे। दुर्भाग्य से कम, यानी शून्य। वित्त वृद्धि के स्तर की वजह से वह लंबे समय में शून्य बन गया। वास्तव में वह इतने गहरे कर्ज में है कि वह दरअसल शून्य से भी निचले स्तर का निवेशक है। कई लोगों की तरह ही वह जो भी चीज़ खरीदता है उसका मूल्य या तो घट जाता है या उसे नुकसान हो जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे खरीदने से वह अमीर बनता हो। स्तर 2, बचत करने वाले पराजित होते हैं वाला स्तर। कई लोगों को यह विश्वास होता है कि बचत करना चतुराई भरा तरीका है। समस्या यह है कि आज पैसा दरअसल पैसा नहीं रह गया है। आज लोग नकली डॉलर बचा रहे हैं जिन्हें प्रकाश की गति से छापा जा सकता है। 1971 में राष्ट्रपति निक्सन ने अमेरिकी डॉलर का स्वर्ण पैमाना हटा दिया, जिससे पैसा कर्ज बन गया। 1971 के बाद से भाव मुख्यतः इसलिए बढ़े हैं क्योंकि अब अमेरिका मनचाही संख्या में नोट छापने की शक्ति रखता है। आज बचत करने वाले सबसे ज़्यादा हारते हैं। 1971 के बाद से अमेरिकी डॉलर ने सोने की तुलना में अपना 95% मूल्य खो दिया है। बचे हुए 5% मूल्य को खोने में इसे 40 साल नहीं लगेंगे। याद रखें, 1971 में सोने का भाव $35 प्रति औंस था। 40 साल बाद सोने का भाव $1400 प्रति औंस हो गया है, यानी डॉलर की क्रय शक्ति में भारी कमी आई है। समस्या और भी बुरी इसलिए है क्योंकि अमेरिका पर ट्रिलियनों डॉलर का कर्ज है और यह अंधाधुंध नकली पैसा छापता जा रहा है। जब फेडरल रिजर्व बैंक और संसार भर के केंद्रीय बैंक तेजी से ट्रिलियनों डॉलर छापते हैं तो हर छापे हुए डॉलर का मतलब है ज़्यादा ऊंचे कर और ज़्यादा मुद्रास्फीति। इस तथ्य के बावजूद करोड़ों लोग यह विश्वास करते हैं कि पैसे बचाने में चतुराई है। इसमें तब चतुराई थी जब पैसा सचमुच पैसा था। बॉन्ड मार्केट संसार का सबसे बड़ा बाजार है। बॉन्ड का मतलब है बचत। अलग अलग प्रकार की बचत करने वालों के लिए अलग अलग प्रकार के बॉन्ड हैं। अमेरिकी ट्रेजरी बॉन्ड है, कॉर्पोरेट बॉन्ड है, म्यूनिसिपल बॉन्ड है और जंक बॉन्ड है। बरसों तक यह माना जाता था कि अमेरिकी सरकार के बॉन्ड और सरकारी म्यूनिसिपल बॉन्ड सुरक्षित थे। फिर 2007 का वित्त संकट शुरू हो गया। जैसा आप में से कई लोग जानते होंगे, यह संकट मार्टगेज बॉन्डों से उत्पन्न हुआ था, जैसे मार्टगेज बैक्ड सिक्योरिटीज या MBS, जिन्हें डेरिवेटिव्स भी कहा जाता था। करोड़ों मार्टगेज बॉन्ड्स सब प्राइम मार्टगेजों से बने थे, यानी वे कर्ज जो बहुत ज़्यादा जोखिम वाले कर्जदारों को दिए जाते थे। आपको याद होगा कि इनमें से कई कर्जदारों के पास कोई आमदनी और कोई नौकरी नहीं थी, लेकिन वे ऐसे मकान खरीदते थे जिनके लिए वे कभी भुगतान नहीं कर सकते थे। वॉल स्ट्रीट के बैंकरों ने इन सब प्राइम लोन्स को बॉन्ड्स में बदल दिया और इसे आकर्षक दिखाकर संस्थाओं, बैंकों, सरकारों और व्यक्तिगत निवेशकों को बेच दिया। मेरे हिसाब से यह धोखेबाजी है।
लेकिन बैंकिंग तंत्र ऐसा ही है, जब सब प्राइम कर्जदार अपने मार्टगेज पर ब्याज नहीं चुका पाए तो ये MBS bond पूरे संसार में उड़ने लगे। रोचक बात तो यह है कि वॉरेन बफे की फर्म मूडीज ने इन सब प्राइम मार्टगेजों को AAA prime debt का आशीर्वाद दिया था, जो बॉन्ड्स की सबसे ऊंची रेटिंग होती है। सब प्राइम संकट के लिए कई लोग गोल्डमैन सैक्स और JP Morgan जैसे बड़े बैंकों को दोष देते हैं, लेकिन अगर इस संकट के लिए किसी को दोष देना ही हो तो वॉरेन बफे को देना चाहिए। वे चतुर इंसान हैं और वे जानते थे कि वे क्या कर रहे थे। मूडीज कुत्ते के सड़े हुए मांस को एक ग्रेड का मीट घोषित करके आशीर्वाद दे रही थी। यह आपराधिक है। समस्या यह है कि ये सब प्राइम बॉन्ड्स अब पूरे संसार में लहर प्रभाव उत्पन्न कर रहे हैं। आज आयरलैंड और ग्रीस जैसे देश गंभीर मुश्किल में हैं और अपने बॉन्डों पर ब्याज चुकाने में असमर्थ हैं। अमेरिका में सरकारें और म्युनिसिपैलिटीज़ की हालत खस्ता है और वे अपने बॉन्ड्स पर ब्याज चुकाने में असमर्थ हैं। 2011 में करोड़ों लोग, रिटायर्ड लोग, पेंशन फंड, सरकारें और बैंक संकट में हैं, क्योंकि बॉन्ड मार्केट यह साबित करता है कि बॉन्ड कितने असुरक्षित हो सकते हैं। इससे भी बढ़कर बढ़ते हुए मुद्रास्फीति बॉन्ड को ज़्यादा जोखिम भरा निवेश बनाती है, इसलिए पैसा बचाने वाले लोग हार रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई बॉन्ड 3% ब्याज देता है और मुद्रास्फीति की दर 5% है तो 3% बॉन्ड का मूल्य घट जाता है और निवेशकों के पैसों को मिटा देता है। चीन सबसे ज़्यादा पराजित स्थिति में नजर आता है। चीन के पास $1 ट्रिलियन से ज़्यादा के अमेरिकी बॉन्ड हैं। जब भी अमेरिकी सरकार ज़्यादा पैसा छाप कर और ज़्यादा बॉन्ड जारी करके डॉलर का मूल्य घटाती है तो अमेरिका में चीन के ट्रिलियन डॉलर के निवेश का मूल्य कम हो जाता है। अगर चीन अमेरिकी सरकार के बॉन्ड खरीदना बंद कर दे तो विश्व की अर्थव्यवस्था थम जाएगी और ढह जाएगी। करोड़ों लोग चीन की तरह ही हैं। रिटायरमेंट के बाद स्थिर आमदनी की तलाश करने वाले रिटायर्ड लोगों को यह विश्वास था कि सरकारी बॉन्ड सुरक्षित होते हैं। आज जब छोटी बड़ी सरकारें ढह रही हैं और मुद्रास्फीति बढ़ रही है तो रिटायर्ड लोग को यह पता चल रहा है कि जिन बचत करने वालों ने बॉन्ड में पैसों की बचत की वे दरअसल खेल में हार गए हैं। म्यूनिसिपल बॉन्ड वे IOU हैं जिन्हें राज्य, शहर, अस्पताल, स्कूल और अन्य सार्वजनिक संस्थान जारी करते हैं। म्यूनिसिपल बॉन्ड का एक लाभ यह है कि इनमें से कई करमुक्त आय देते हैं। समस्या यह है कि म्यूनिसिपल बॉन्ड जोखिम रहित नहीं है। म्यूनिसिपल बॉन्ड के करोड़ों निवेशकों को यह पता चल रहा है कि जिन म्यूनिसिपल बॉन्डों में उन्होंने निवेश किया था वह गंभीर मुश्किल में हैं। अमेरिका में म्यूनिसिपल बॉन्डों में $3 ट्रिलियन से ज़्यादा का निवेश है। अनुमान है कि इनमें से 2/3 बॉन्ड अब जोखिम में हैं क्योंकि वे सार्वजनिक संस्थाएं कड़की हो चुकी हैं। यदि ज़्यादा पैसा अंदर नहीं डाला गया तो अमेरिका केंद्र से ढहने लगेगा, जब राज्य, शहर, अस्पताल और स्कूल ब्याज नहीं चुका पाएंगे, जिस तरह सब प्राइम घर मालिक नहीं चुका पाए थे और उन्होंने अपने मकान की किस्तें भरना बंद कर दिया था। बॉन्ड बाजार संसार का सबसे बड़ा बाजार है। यह शेयर बाजार या रियल एस्टेट बाजार से भी ज़्यादा बड़ा है। इसके सबसे बड़े होने का मुख्य कारण यह है कि ज़्यादातर लोग बचत करने वाले होते हैं। स्तर 2 के निवेशक दुर्भाग्य से 1971 में जब धन के नियम बदल गए तो इसके बाद बचत करने वाले सबसे बड़े परिजात बन गए, भले ही उन्होंने बॉन्ड में निवेश करके पैसे बचाए हों। याद रखें, बचत करने वाले, बॉन्ड धारक और रिटायरमेंट योजना में पैसे बचाने वाले ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो अपने पैसे को गतिहीन कर देते हैं, लंबे समय के लिए निवेश करते हैं, जबकि पेशेवर निवेशक अपने पैसे को इधर से उधर चलाते रहते हैं। पेशेवर निवेशक अपने पैसे का निवेश किस संपत्ति में करते हैं, फिर भी उस संपत्ति को बेचे बिना अपना पैसा निकाल लेते हैं, जिससे वे दूसरी जगह पर संपत्ति खरीदते हैं। इसलिए अपने पैसे को लंबे समय तक एक जगह पर रखने वाले और बचत करने वाले लोग सबसे बड़े परिजातों की श्रेणी में आते हैं। नंबर 3, मैं बहुत ज़्यादा व्यस्त हूँ स्तर। यह निवेशक इतना ज़्यादा व्यस्त रहता है कि निवेश करना सीखना ही नहीं चाहता। इस स्तर के निवेशक उच्च शिक्षित होते हैं जो अपने करियर, परिवार, दूसरी रुचियों, वेकेशन आदि में बहुत ज़्यादा व्यस्त रहते हैं। इसलिए वे वित्तीय दृष्टि से नादान बने रहना पसंद करते हैं और अपना पैसा किसी दूसरे के हवाले कर देते हैं ताकि वह उनकी तरफ से इसका प्रबंधन करे। ज़्यादातर 401 अंडर ब्रैकेट के IRA और बहुत अमीर निवेशक भी इसी स्तर के होते हैं। वे अपने पैसा किसी विशेषज्ञ को थमा देते हैं और फिर आशा व प्रार्थना करते हैं कि उनका विशेषज्ञ सचमुच विशेषज्ञ हो। जब 2007 में वित्तीय संकट शुरू हुआ तो कई समृद्ध लोगों को यह पता चला कि उनका विश्वस्त विशेषज्ञ दरअसल विशेषज्ञ नहीं था और इससे भी बुरी बात, उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता था। जब रियल एस्टेट और शेयर बाजार लुढ़कने लगे तो कुछ ही महीनों के भीतर ट्रिलियन डॉलर की दौलत कपूर हो गई। दहशत में आकर उन निवेशकों ने अपने विश्वस्त सलाहकारों से मुक्ति की भीख मांगी। कुछ समय निवेशकों को यह पता लगा कि उनके विश्वस्त सलाहकार बेहद परिष्कृत धोखेबाज थे और व्यापक पांजी योजना चला रहे थे। पांजी योजना वह निवेश योजना होती है जहां पुराने निवेशकों को नए निवेशकों के पैसे से भुगतान किया जाता है। यह योजना तब तक अच्छी तरह काम करती है जब तक नए निवेशक नया पैसा अंदर डालते रहे, जिससे पुराने निवेशकों को भुगतान दिया जा सके। अमेरिका में बर्नी मैडॉफ पांजी योजना के कारण ही मशहूर हुए थे, क्योंकि उन्होंने अमीर लोगों के अरबों डॉलर की चप्पल लगा दी थी। कानूनी पांजी योजनाएं भी होती हैं और गैर कानूनी भी। सोशल सिक्योरिटीज कानूनी पांजी योजना है, जैसा कि शेयर बाजार है। दोनों ही प्रकरणों में यह योजना तब तक काम करती है जब तक योजना में नया पैसा आता रहे। अगर नया पैसा आना बंद हो जाता है तो योजना चाहे मेडेफ की हो, सोशल सिक्योरिटीज हो या वॉल स्ट्रीट हो, ढह जाती है। स्तर 3 वाले, मैं बहुत ज़्यादा व्यस्त हूँ। निवेशक के साथ समस्या यह है कि वह अपना पैसा गंवाने के बाद भी कुछ नहीं सीखता। उसके पास बुरे अनुभव के सिवा कोई अनुभव नहीं होता। वह बस इतना कर सकता है कि अपने सलाहकार, बाजार या सरकार को दोष दे। अपनी गलती से सीखना मुश्किल होता है अगर आपको यही नहीं पता हो कि कौन सी गलती की थी। स्तर 4, मैं एक पेशेवर हूँ।
इस स्तर पर एस क्वाड्रेंट में इसे खुद को निवेशक आता है। कई रिटायर्ड लोग स्तर 4 के निवेशक बन जाते हैं जब उनके कामकाजी दिन पूरे हो जाते हैं। यह निवेशक प्राय किसी डिस्काउंट ब्रोकर से शेयर खरीदता बेचता है। वह किसी ब्रोकर को ज़्यादा ऊंचे कमीशन क्यों दे जब वह अपना खुद का शोध कर सकता है और अपने खुद के निर्णय ले सकता है। यदि वह रियल एस्टेट में निवेश करता है तो इसे खुद करो वाला इंसान खुद ही जायदाद खो सकता है, उनकी मरम्मत करा सकता है और उनका प्रबंधन कर सकता है। और यदि वह किसी व्यक्ति सोने का दीवाना है तो वह अपना खुद का सोना और चांदी खरीद सकता है और उनका भंडारण कर सकता है। ज़्यादातर मामलों में इसे खुद करो वाले इंसान के पास बहुत कम औपचारिक वित्तीय शिक्षा होती है या बिल्कुल भी नहीं होती। देखिए, अगर वह किसी काम को खुद कर सकता है तो फिर सीखने की क्या ज़रूरत है। यदि वह एक दो कोर्स करता भी है तो यह अक्सर किसी संकीर्ण विषय पर होते हैं। मिसाल के तौर पर यदि उसे शेयर में ट्रेडिंग पसंद है तो वह केवल शेयर ट्रेडिंग पर ध्यान केंद्रित करेगा। यही छोटे रियल एस्टेट निवेशक के बारे में भी सही है। 9 साल की उम्र में जब हमें डैडी ने मोनोपोली के खेल में मेरी वित्त शिक्षा आरंभ की थी तो वे चाहते थे कि मैं निवेश के संसार की ज़्यादा बड़ी तस्वीर देख लूँ। नीचे कुछ बुनियादी बड़ी तस्वीर की संपत्ति श्रेणी है और वे चाहते थे कि उन्हें सीखने में मैं अपना जीवन लगा दूँ। जैसे जैसे ज़्यादा लोगों को निवेश करने की जरूरत महसूस होती है, करोड़ों लोग सभी 4 श्रेणियों में स्तर 4 के छोटे निवेशक बन जाते हैं। 2007 के शेयर बाजार के ढहने के बाद करोड़ों लोग उद्यमी बन गए हैं और उन्होंने छोटे व्यवसाय शुरू किए हैं और कई रियल एस्टेट में निवेश कर रहे हैं जब भाव कम है। बहरहाल ज़्यादातर अपने हाथ शेयर ट्रेडिंग और शेयर चुनने में आजमा रहे हैं। जब डॉलर का मूल्य घटता है तो करोड़ों लोग डॉलर के बजाय सोना और चांदी की बचत करने लगते हैं। जाहिर है, जो लोग निरंतर अपनी वित्तीय शिक्षा में भी निवेश करते हैं, नियमित रूप से कक्षाओं में जाते हैं और अपने प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए कोच नियुक्त करते हैं, वे उन लोगों से आगे निकल जाएंगे जो यह काम अपने खुद के दम पर करते हैं। दमदार वित्तीय शिक्षा के साथ स्तर 4 के कुछ निवेशक अगले स्तर तक पहुंच जाएंगे जो स्तर 5 निवेशक हैं। पूंजीपति। स्तर 5 पूंजीपति स्तर, यह संसार का सबसे अमीर लोगों का स्तर है। स्तर 5 का निवेशक पूंजीपति होता है। वह बी क्वाड्रेंट का व्यवसाय मालिक होता है जो आई क्वाड्रेंट में निवेश कर रहा है, जैसा पहले ही बताया जा सकता है। स्तर 4 का निवेशक एस क्वाड्रेंट का इसे खुद करो वाला व्यक्ति होता है जो आई क्वाड्रेंट में निवेश कर रहा है। नीचे कुछ उदाहरण दिए गए हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि स्तर 4 के निवेशक और स्तर 5 के पूंजीपति निवेशक में क्या फ़र्क होता है। नंबर 1, एस क्वाड्रेंट का निवेशक आमतौर पर निवेश के लिए अपने खुद के पैसों का इस्तेमाल करता है। बी क्वाड्रेंट का निवेशक आमतौर पर निवेश करने के लिए OPM यानी दूसरे लोगों के पैसों का इस्तेमाल करता है। यह अंतर स्तर 4 और स्तर 5 के निवेशकों के बीच के सबसे बड़े अंतरों में से एक है।
नंबर 2, एस क्वाड्रेंट का निवेशक प्राय अकेला निवेश करता है। एस का मतलब सबसे स्मार्ट भी होता है। बी क्वाड्रेंट का निवेशक एक टीम के साथ निवेश करता है। बी क्वाड्रेंट के निवेशकों के लिए यह जरूरी नहीं होता कि वे सबसे चतुर दिखें, वे तो बस यह चाहते हैं कि उनकी टीम सबसे चतुर हो। ज़्यादातर लोग जानते हैं कि दो दिमाग एक से बेहतर होते हैं, लेकिन एस क्वाड्रेंट के कई निवेशक खुद को संसार का सबसे चतुर व्यक्ति मानते हैं। नंबर 3, एस क्वाड्रेंट का निवेशक बी क्वाड्रेंट के निवेशक से कम कमाता है। नंबर 4, एस क्वाड्रेंट का निवेशक प्राय बी क्वाड्रेंट के निवेशक से ज़्यादा ऊंची दर पर टैक्स चुकाता है। नंबर 5, एस क्वाड्रेंट का मतलब स्वार्थी भी हो सकता है। वे जितने ज़्यादा स्वार्थी होते हैं उतना ज़्यादा पैसा कमाते हैं। बी क्वाड्रेंट के निवेशक को उदार होना पड़ता है। वे जितने ज़्यादा उदार होते हैं वे उतने ही ज़्यादा पैसे कमाते हैं। नंबर 6, एस क्वाड्रेंट के निवेशक के लिए पैसे गंवाना मुश्किल होता है। पूंजी गंवाना बी क्वाड्रेंट के निवेशक के लिए आसान होता है। एक बार जब कोई इंसान जान जाता है कि बी क्वाड्रेंट में व्यवसाय कैसे बनाया जाता है तो सफलता धन को आकर्षित करने लगती है। अगर आप बी क्वाड्रेंट में सफल हैं तो आई क्वाड्रेंट में पैसे गंवाना आसान बन जाता है। यह एक बड़ा अगर होता है। पूंजी उगाने की आसानी एस क्वाड्रेंट में सफल होने बनाम बी क्वाड्रेंट में सफल होने के बीच की सबसे बड़े अंतरों में से एक है। एक बार जब कोई व्यक्ति बी क्वाड्रेंट में सफल हो जाता है तो जीवन आसान हो जाता है। चुनौती सफल होना है। एस क्वाड्रेंट में सफलता के साथ समस्या यह होती है कि पूंजी उगाना हमेशा मुश्किल होता है। मिसाल के तौर पर बी क्वाड्रेंट के व्यवसाय को सार्वजनिक करना आसान होता है जब यह शेयर बाजार में व्यवसाय के शेयर बेचता है। फेसबुक की कहानी एक आधुनिक उदाहरण है कि बी क्वाड्रेंट के व्यवसाय के लिए पूंजी उगाना कितना आसान होता है। यदि फेसबुक केवल एक छोटी वेब फर्म ही बनी रहती तो निवेश पूंजी उगाना बहुत मुश्किल होता। एक और उदाहरण है मैकडॉनल्ड्स। यदि मैकडॉनल्ड्स सिर्फ एक ही हैमबर्गर स्टोर बनाता या एस क्वाड्रेंट का व्यवसाय कर रहा होता, कोई भी इसमें निवेश नहीं करता। एक बार जब मैकडॉनल्ड्स ने फ्रेंचाइजी सिस्टम के जरिए बी क्वाड्रेंट में विस्तार शुरू किया और शेयर बाजार में सूचीबद्ध हुआ तो पैसा अंदर आने लगा। कोई व्यवसाय शेयर बेचता है, इसका कारण यह है कि उद्यमी जितने ज़्यादा हिस्से करता है उतना ज़्यादा अमीर बनता जाता है। एस क्वाड्रेंट के व्यवसाय के लिए शेयर बेचना बहुत मुश्किल काम होता है, क्योंकि व्यवसाय इतना छोटा होता है कि उसमें हिस्से नहीं दिए जा सकते। रियल एस्टेट में भी यह सच है। जब मैं छोटा रियल एस्टेट निवेशक था और जो अकेले परिवार के घरों, कॉन्डो और 4 से 30 यूनिट की अपार्टमेंट इमारतों में निवेश कर रहा था, तो कर्ज मिलने में मुश्किल आती थी। जिस पल किम और मैंने 100 से ज़्यादा यूनिट वाली अपार्टमेंट इमारतों में निवेश करना शुरू किया तो बैंक में ज़्यादा पैसे उधार देने के ज़्यादा इच्छुक हो गए। इस मेहरबानी के कारण 100 यूनिट से ज़्यादा की जायदादों पर, जिनकी कीमत मिलियनों डॉलर थी, बैंक निवेशक को पैसे नहीं देते हैं, वे तो निवेश को पैसे देते हैं। दूसरे शब्दों में 100 यूनिट से ज़्यादा की जायदादों पर बैंक निवेशक के बजाय निवेश को ज़्यादा गौर से देखते हैं। इससे भी बढ़कर बैंक $10,000 के बजाय $10 मिलियन का लोन देना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि उन्हें हज़ारों का लोन देने में भी उतना ही समय लगता है जितना कि करोड़ों का लोन देने में। याद रखें, बैंकरों को कर्ज लेने वाले पसंद होते हैं क्योंकि कर्ज लेने वाले बैंक को अमीर बनाते हैं। एक बार जब बैंक बड़े अपार्टमेंट मकानों के स्वामी बनने और उनका लाभदायक प्रबंधन करने की हमारी योग्यता से संतुष्ट हो जाते हैं तो बैंक अक्सर हमें पैसा देने के लिए कतार लगाकर खड़े हो जाते हैं, संकट के दौर में भी। इसलिए प्रश्न यह है, स्तर 5 के निवेशक उनका पैसा कहाँ से प्राप्त करते हैं? जवाब है, वे स्तर 2 और स्तर 3 के निवेशकों से प्राप्त करते हैं, जो अपने पैसे बचाकर बैंकों और पेंशन योजनाओं में रख देते हैं। शून्य से शुरू करना। मैंने यह पुस्तक किम और मेरे बेघर होने की कहानी से इसलिए शुरू की ताकि पाठक यह बहाना नहीं बना सके कि उनके पास पैसे नहीं। आप इसके बावजूद ज़्यादा चतुर बन सकते हैं, ज़्यादा बड़ा सोच सकते हैं और ज़्यादा अमीर बन सकते हैं। मेरे ज़्यादातर जीवन में मेरे पास कभी पर्याप्त पैसे नहीं थे। अगर मैं पैसा नहीं होने का बहाना बनाता तो मैं कभी पूंजीपति नहीं बन पाता। यह महत्वपूर्ण है क्योंकि एक सच्चे पूंजीपति के पास कभी पैसे नहीं होते हैं, इसलिए उन्हें पता होना चाहिए कि पूंजी कैसे उगाई जाए और बहुत सारे लोगों की खातिर बहुत सारा पैसा बनाने के लिए दूसरे लोगों के पैसों का इस्तेमाल कैसे किया जाए। पूंजीपति कैसे बने। मेरे मम्मी डैडी चाहते थे कि मैं ई और एस क्वाड्रेंट में सफल बनूं। मेरे डैडी का सुझाव था कि मैं स्कूल जाऊं, अपनी PhD करूं, जो उन्होंने खुद की, और एक क्वाड्रेंट में या तो सरकारी नौकरी करूं या फिर कंपनी जगत की सीढ़ियों पर चढ़ जाऊं। मेरी माँ एक रजिस्टर्ड नर्स थी और यह चाहती थी कि मैं एस क्वाड्रेंट में मेडिकल डॉक्टर बन जाऊं। मेरे अमीर डैडी ने मुझे पूंजीपति बनने का सुझाव दिया। इसका मतलब था कि मुझे बी और आई क्वाड्रेंटों में सफल होने के लिए आवश्यक योग्यताओं का अध्ययन करना था। मेरे माता पिता कॉलेज, लॉ स्कूल और मेडिकल कॉलेज जैसे पारंपरिक स्कूल कॉलेजों में विश्वास करते थे। वे अच्छी ग्रेड, उपाधियों और प्रमाण पत्रों को महत्व देते थे, जैसे कि कानून की डिग्री या मेडिकल लाइसेंस। मेरे अमीर डैडी शिक्षा में विश्वास करते थे, लेकिन पारंपरिक स्कूलों की शिक्षा में नहीं। स्कूल जाने के बजाय मेरे अमीर डैडी सेमिनारों और कोर्सों में जाते थे, जो उनके व्यवसाय और निवेश योग्यताओं को बेहतर बनाते थे। उन्होंने व्यक्तिगत विकास कोर्स भी किए। ग्रेड या डिग्री में उनकी कोई रुचि नहीं थी। वे असली जीवन की योग्यताएं चाहते थे जो उन्हें बी और आई क्वाड्रेंटों में शक्तिशाली बनाए और कामकाज करने में ज़्यादा निपुण बनाए। जब मैं हाई स्कूल में था तो मेरे डैडी अक्सर विमान से उद्यमी और निवेश पर सेमिनारों में शिरकत करने के लिए होनोलुलु जाते थे। एक दिन जब मैंने अपने गरीब डैडी से कहा कि अमीर डैडी बिक्री क्लास पर जा रहे हैं, तो गरीब डैडी हंस दिए। वे यह नहीं समझ पाए कि किसी को बेचना सीखने की क्या जरूरत है, खासतौर पर अगर उस कोर्स के घंटे किसी ऊंची कॉलेज डिग्री में क्रेडिट के रूप में नहीं जुड़ने वाले हों। गरीब डैडी अमीर डैडी को नीचे समझते थे क्योंकि अमीर डैडी ने कभी हाई स्कूल की पढ़ाई नहीं पूरी की थी। क्योंकि मेरे पास शिक्षा पर भिन्न नजरिए रखने वाले दो डैडी थे, इसलिए मुझे इस बात का पता चला कि एक से ज़्यादा प्रकार की शिक्षा होती है। पारंपरिक स्कूल उन लोगों के लिए जो ई और एस क्वाड्रेंटों में सफल होना चाहते हैं। दूसरे प्रकार की शिक्षा उन लोगों के लिए है जो बी और आई क्वाड्रेंट में सफल होना चाहते हैं। 1973 में मैं वियतनाम से लौटा। अब यह निर्णय लेने का समय आ गया था कि मैं किस डैडी का अनुसरण करने वाला था। क्या मैं अपने गरीब डैडी के नक्शे कदम पर चलने वाला था और ES बनने के लिए दोबारा स्कूल कॉलेज जाने वाला था, या फिर मैं अपने अमीर डैडी के मार्गदर्शन पर चलने वाला था और BI बनने वाला था। अंततः पूंजीपति बनने के लिए 1973 में मेरे अमीर डैडी ने मुझे सुझाव दिया कि मैं रियल एस्टेट निवेश पर क्लास कर लूँ। उन्होंने कहा, अगर तुम सफल पूंजीपति बनना चाहते हो तो तुम्हें पता होना चाहिए कि पूंजी कैसे उगाई जाती है और पैसे कमाने के लिए कर्ज का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। उस साल मैं रियल एस्टेट निवेश पर 3 दिन की कार्यशाला में गया। यह पूंजीपति के संसार में मेरी शिक्षा की शुरुआत थी। कुछ महीनों बाद 100 से ज़्यादा जायदाद देखने के बाद मैंने माऊ के टापू पर मेरी पहली किराए वाली जायदाद खरीदी, जिसमें 100% कर्ज से फाइनेंसिंग कराई गई थी और इसके बावजूद हर महीने मेरी जेब में $25 का कैश फ्लो आ रहा था। मेरी असली ज़िंदगी की शिक्षा शुरू हो गई थी। मैं पैसे बनाने के लिए दूसरों के पैसे का इस्तेमाल करना सीख रहा था। यह एक ऐसी योग्यता है जो सच्चे पूंजीपति में होनी ही चाहिए। 1974 में मैरीन कोर के साथ मेरा अनुबंध खत्म हो गया और मैंने हवाई में जेरॉक्स कॉरपोरेशन में नौकरी कर ली। इसलिए नहीं क्योंकि मैं कंपनी की सीढ़ी चढ़ना चाहता था, बल्कि इसलिए क्योंकि जेरॉक्स की प्रशिक्षण योजना सर्वश्रेष्ठ थी। एक बार फिर यह सब मुझे पूंजीपति बनने का प्रशिक्षण देने के लिए मेरे अमीर डैडी की शैक्षणिक योजना का हिस्सा था। 1994 में किम और मैं वित्तीय दृष्टि से स्वतंत्र हो गए थे। हमें कभी नौकरी करने या कंपनी या सरकार की रिटायरमेंट योजना की जरूरत नहीं पड़ने वाली थी। अमीर डैडी ने सही कहा था, मेरी शिक्षा ने मुझे स्वतंत्र कर दिया था, लेकिन उस शिक्षा ने नहीं जो पारंपरिक स्कूलों से मिलती थी। जब 2007 में बाजार लुढ़कने लगे तो हमारी दौलत बाकी अर्थव्यवस्था के साथ नहीं लुढ़की, इसके बजाय या तो आसमान छूने लगी। जब शेयर बाजार और रियल एस्टेट बाजार लुढ़के तो बड़े सौदे तैर कर सतह पर आए और बैंक हमें करोड़ डॉलर उधार देने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक थे ताकि हम उनके नीलाम होने वाले निवेशों को खरीद लें और उनके स्वामी बन जाएं। 2010 में किम और मैंने रियल एस्टेट में $87 मिलियन से ज़्यादा की प्रॉपर्टी खरीदी। जाहिर है इसके लिए हमने बैंकों और पेंशन फंडों से कर्ज का इस्तेमाल किया। वह साल हमारा सर्वश्रेष्ठ साल था। जैसा हमें डैडी अक्सर कहते थे, अगर आप सच्चे निवेशक हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि बाजार ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। सच्चा निवेशक बाजार की किसी भी परिस्थिति में अच्छा प्रदर्शन करता है। आप कहाँ हैं? एक पल के लिए रुकें और आकलन करें कि आप आज कहाँ हैं। क्या आप निवेश स्तर 1 पर हैं? यदि आपकी संपत्ति वाले कॉलम में कुछ नहीं है, आपके निवेशों से कोई आय नहीं हो रही है और आपके पास बहुत ज़्यादा दायित्व है, तो आप नीचे के स्तर से शुरू कर रहे हैं, यानी शून्य से। अगर आप बुरे कर्ज में गहराई तक डूबे हुए हैं तो आपका सर्वश्रेष्ठ निवेश कर्ज से बाहर निकलना हो सकता है। कर्ज में गहराई तक डूबने में कुछ गलत नहीं है जब तक कि आप निष्क्रिय ही नहीं बैठे हो। जब मैंने अपना पहला व्यवसाय गंवाया था तो मैं लगभग $1 मिलियन के कर्ज में था। इसे शून्य तक पहुंचाने में मुझे लगभग 5 साल का समय लग गया। कई मायनों में अपनी गलतियों से सीखना और अपनी गलतियों की जिम्मेदारी लेना वह सबसे बड़ी शिक्षा थी जो मुझे मिल सकती थी। अगर मैंने अपनी गलतियों से नहीं सीखा होता तो मैं आज वहाँ नहीं होता जहाँ मैं आज हूँ। किम और मैंने एक आसान योजना बताई है तथा एक वर्कबुक तैयार की है, how we get out of bad debt. इसमें उस प्रक्रिया को स्पष्ट किया गया है जिसका इस्तेमाल करके हम लाखों डॉलर के बुरे कर्ज से बाहर निकले। यह एक आसान, लगभग दर्द रहित प्रक्रिया है। इसमें बस थोड़े अनुशासन और सीखने की इच्छा की जरूरत होती है। क्या आप निवेशक स्तर 2 पर हैं? अगर आप बचत करने वाले हैं तो बहुत सावधान रहें, खास तौर पर अगर आप किसी बैंक या रिटायरमेंट योजना में पैसे बचा रहे हैं। आमतौर पर बचत करने वाले लोग हारते हैं। बचत करना प्रायः उन लोगों की रणनीति होती है जो कुछ नहीं सीखना चाहते।
देखिए, बचत करने के लिए किसी वित्तीय वृद्धि की जरूरत नहीं होती। आप पैसे बचाने के लिए किसी बंदर को भी प्रशिक्षित कर सकते हैं। बचत में जोखिम यह रहता है कि आप बहुत कम सीख पाते हैं और अगर आपकी बचत साफ हो जाती है या तो बाजार गिरने के कारण या पैसे की आपूर्ति के अवमूल्यन के कारण, तो आपके पास ना तो पैसे होते हैं न ही शिक्षा होती है। याद रखें, अमेरिकी डॉलर 1971 के पास अपना 95% मूल्य खो चुका है। बचा हुआ मूल्य खोने में इसे ज़्यादा समय नहीं लगेगा। जैसा पहले बताया गया था, कोई व्यक्ति सोना बचाकर भी पैसे गंवा सकता है अगर वह गलत भाव पर सोना खरीद ले। मेरी सलाह यह है कि निवेश पर कोर्स करें, या तो शेयर बाजारों में या रियल एस्टेट में, और देखें कि आपकी दिलचस्पी किस क्षेत्र में जागती है। अगर किसी चीज़ में आपकी दिलचस्पी नहीं जागे तो बचत करते रहें। याद रखें, बॉन्ड बाजार संसार का सबसे बड़ा बाजार इसलिए है क्योंकि ज़्यादातर लोग और कंपनियां बचत करने वाली हैं, निवेश करने वाली नहीं है। यह बचत करने वाले लोगों को अजीब लग सकता है, लेकिन बॉन्ड बाजार और बैंकों को उधार लेने वाले लोगों की जरूरत होती है। क्या आप निवेशक स्तर 3 पर हैं? यह स्तर भी स्तर 2 के समान ही है। फर्क सिर्फ इतना है कि यह स्तर शेयरों, बॉन्डों, म्यूचुअल फंडों, बीमा और ETF जैसे ज़्यादा जोखिम भरे निवेशों में निवेश करता है। एक बार फिर इस स्तर के साथ जोखिम यह है कि अगर हर चीज़ चली जाती है तो निवेशक हर चीज़ गंवा देता है और कुछ नहीं सीखता है। अगर आप अपनी वित्तीय शिक्षा में निवेश करके और अपने पैसे का नियंत्रण हासिल करने में निवेश करके स्तर 3 से बाहर निकलने के लिए तैयार हो, तो स्तर 4 आपके लिए एक अच्छा स्तर है। क्या आप निवेशक स्तर 4 पर हैं? यदि आप पेशेवर निवेशक के रूप में यहाँ पर हैं तो बधाई। बहुत कम लोग अपने पैसों का प्रबंधन करना सीखने के लिए समय का निवेश करते हैं। स्तर 4 पर सफलता की कुंजी है आजीवन सीखते रहना। इसकी कुंजी है महान शिक्षक, महान कोच और समान मानसिकता वाले मित्र। स्तर 4 निवेशक अपने जीवन का नियंत्रण लेते हैं और ये जानते हैं कि उनकी गलतियां सीखने और विकास करने के अवसर हैं। निवेश करने के डर से वे घबराते नहीं हैं, वे तो इसे चुनौती की तरह देखते हैं। क्या आप निवेशक स्तर 5 पर हैं? मेरे लिए स्तर 5 में पूंजीवादी निवेशक बनना संसार के शिखर पर होने जैसा है। संसार सचमुच आपके कदमों में होता है। संसार की कोई सीमाएं नहीं रह गई हैं। तेज गति वाली इस प्रौद्योगिकी संसार में संपन्नता से भरे समृद्ध संसार में पूंजीवादी बनना पहले से ज़्यादा आसान है। अगर आप इस स्तर पर हैं तो सीखते रहें और देते रहें। याद रखें, सच्चे पूंजीपति उदार होते हैं, क्योंकि बी क्वाड्रेंट वाला पूंजीपति जानता है कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए आपको ज़्यादा देना पड़ता है। यह आपका चयन है। स्वतंत्रता के बारे में एक बेहतरीन चीज़ जीवन को उस तरह जीने का चुनाव करने की स्वतंत्रता है जिस तरह आप जीना चाहते हैं। 1973 में 26 साल की उम्र में मैं जानता था कि मैं अपना जीवन उस तरह नहीं जीना चाहता जिस तरह मेरे माता पिता ने जीने का विकल्प चुना था। मैं अपने संसाधनों से कम में गुजारा नहीं करना चाहता था। एक वेतन से दूसरे वेतन तक नहीं जाना चाहता था और महीने के आखिर में फक्कड़ नहीं रहना चाहता था। मेरे लिए जीवन का मतलब नहीं था। यह उनके लिए अच्छा हो सकता है, लेकिन मैं अपने दिल में जानता था कि यह मेरे लिए सही नहीं था।
मैं यह भी जानता था कि ऊंची डिग्री लेने के लिए कॉलेज लौट जाना मेरे बस की बात नहीं थी। मैं जानता था कि स्कूल कॉलेज लोगों को अमीर नहीं बनाते हैं, क्योंकि मैं ऊंची ऊंची डिग्रियों वाले परिवार में पला बड़ा था। मेरे ज़्यादातर चाचाओं और चाचों के पास स्नातकोत्तरों की उपाधि थी, कई के पास तो PhD की उपाधि भी थी। मैं ई क्वाड्रेंट में भी कंपनी की सीढ़ी पर नहीं चढ़ना चाहता था, ना ही एस क्वाड्रेंट में कोई बहुत खास विशेषज्ञ बनना चाहता था। इसलिए मैंने वह मार्ग चुना जिस पर कम लोग चलते हैं। इसलिए मैंने उद्यमी तथा पेशेवर निवेशक बनने का निर्णय लिया। मैं पूरे संसार की यात्रा करने, व्यवसाय करने और निवेश करने की स्वतंत्रता चाहता था। यह मेरा चयन था। मैं इस मार्ग की सलाह हर व्यक्ति को नहीं देता हूँ, लेकिन मैं यह सलाह जरूर देता हूँ कि आप खुद चुनें। स्वतंत्रता यही है, चुनाव करने की शक्ति। मैं आपको प्रोत्साहित करता हूँ कि आप निवेशकों के 5 स्तरों को देखने के बाद अपना विकल्प चुनें। हर स्तर के अपने फायदे और नुकसान हैं। हर स्तर की पैसे से ज़्यादा बड़ी कीमत है। यदि आप स्तर 1, 2 या 3 का चुनाव करते हैं तो कई दूसरे लोग और संगठन उन स्तरों पर आपके निवेश में मदद कर सकते हैं। 1997 में किम और मैंने the rich company बनाई ताकि हम स्तर 4 और स्तर 5 के निवेशक बनने के इच्छुक लोगों को शैक्षणिक खेल प्रोग्राम और कोच प्रदान कर सकें।
निवेश पर अंतिम शब्द। पैसे के संसार में आप अक्सर ROI शब्दावली देखेंगे। निवेश पर प्रतिफल यानी रिटर्न ऑन investment. आप किससे बात कर रहे हैं उस हिसाब से ROI अलग अलग होगी। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी बैंकर से बात करते हैं तो वह कहेगा हम आपके पैसों पर 3% ब्याज देते हैं। कई लोगों को यह अच्छा लग सकता है। अगर आप किसी वित्त योजनाकार से बात करते हैं तो वह कहेगा आप अपने निवेश पर एक साल में 10% मुनाफे की उम्मीद कर सकते हैं। कई लोगों के लिए 10% का मुनाफा रोमांचक होता है। ज़्यादातर लोगों को ऐसा लगता है, खासतौर पर उन्हें जो ई और एस क्वाड्रेंट में होते हैं, कि मुनाफा जितना ज़्यादा होगा जोखिम भी उतना ज़्यादा होगा। इसलिए 10% मुनाफा स्वीकार करने वाला व्यक्ति पहले ही कल्पना कर लेता है कि उस निवेश में बैंक के 3% के मुनाफे से ज़्यादा जोखिम है, और यह होता भी है। विसंगति यह है कि बैंक का 3% और शेयर बाजार का 10% मुनाफा दोनों ही बेहद जोखिम भरे हैं। बैंक में पैसों का मुद्रास्फीति और ज़्यादा ऊंचे कर का जोखिम रहता है जो बैंकों के नोट छापने से उत्पन्न होता है। शेयर बाजार में 10% मुनाफा HFT यानी बहुत ज़्यादा खरीद फरोख्त द्वारा उत्पन्न उतार चढ़ाव के कारण जोखिम में होता है, और इस वजह से होता है क्योंकि नौसिखिया निवेशक बीमे के बिना निवेश करता है। मेरे संसार में ROI का मतलब है रिटर्न ऑन इंफॉर्मेशन यानी सूचना पर मुनाफा।
इसका मतलब है कि मेरे पास जितनी ज़्यादा जानकारी होगी, मेरा मुनाफा उतना ही ज़्यादा होगा और मेरा जोखिम उतना ही कम होगा। मैं आपको चेतावनी दे रहा हूँ क्योंकि मैं जो कहने जा रहा हूँ वह आपको पागलपन भरा लगेगा या ऐसा लगेगा कि यह सच नहीं हो सकता, लेकिन मैं आपको आश्वस्त कर दूँ यह सच है। मेरे संसार में स्तर 4 और स्तर 5 के निवेशक के संसार में असीमित मुनाफा अपेक्षित होता है और वह भी कम जोखिम पर। असीमित प्रतिफल का मतलब है शून्य के बदले पैसा। दूसरे शब्दों में, निवेशकों को निवेश में अपना खुद का पैसा लगाए बिना ही आमदनी प्राप्त होती है। पहले मैंने लिखा था कि मैंने 1973 में रियल एस्टेट में कोर्स किया था। 100 से ज़्यादा निवेशकों को देखने के बाद मैंने माउ के टापू पर मेरा पहला कॉन्डो खरीदा, जिसमें 100% कर्ज से फाइनेंसिंग कराई गई थी, जिसका मतलब यह था कि मैंने अपने पैसों का इस्तेमाल नहीं किया था। हर महीने मेरी जेब में $25 का कैश फ्लो आ रहा था। यह $25 मेरे निवेश पर असीमित लाभ था, क्योंकि मेरा निवेश शून्य था। और मैं उस खंड से उदाहरण देना चाहूँगा। मेरी असली ज़िंदगी की शिक्षा शुरू हो गई थी। मैं पैसे बनाने के लिए दूसरे लोगों के पैसों का इस्तेमाल करना सीख रहा था। यह एक ऐसी योग्यता है जो सच्चे पूंजीपति में होनी ही चाहिए। मैं जानता हूँ कि $25 प्रति माह बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है, लेकिन मेरे लिए पैसा महत्वपूर्ण नहीं था। महत्वपूर्ण तो सोचने का तरीका सीखना था, जानकारी प्रोसेस करने का तरीका सीखना था और परिणाम उत्पन्न करने का तरीका सीखना था। आज मेरे पास इतना ज़्यादा पैसा है, इसका एक कारण बस यह है कि मुझे अलग तरीके से सोचने की शिक्षा और प्रशिक्षण मिला है। अगर आपने मेरी पुस्तक रिच डैड और पुअर डैड पढ़ी है तो आपको याद होगा कि पहले अध्याय का शीर्ष है, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। ई और एस क्वाड्रेंट के लोगों को इस कदम से समस्याएं आती हैं। इसका एक कारण यह है कि उनमें से ज़्यादातर पैसे की खातिर काम करना सीखने के लिए स्कूल गए थे। वह सीखने के लिए स्कूल नहीं गए थे कि दूसरे लोगों के पैसों से अपनी खातिर काम कैसे कराया जाए। जब किम और मैंने the rich company की शुरुआत की तो हमने निवेशकों से $2.5 लाख उधार लिए। जब कंपनी चलने लगी तो हमने पैसे लौटा दिए। आज उस व्यवसाय ने करोड़ों डॉलर लौटा दिए हैं, केवल किम और मुझे ही नहीं बल्कि रिच डैड कंपनी से जुड़ी कंपनियों और व्यक्तियों को भी। जैसा मैंने कहा था, पूंजीपति उदार होते हैं। मेरा मुद्दा यह है कि जिस पर कोई व्यक्ति जान जाता है कि दूसरे लोगों के पैसे या बैंक के पैसे या शून्य से पैसे कैसे बनाया जाता है, उसी पल वह एक भिन्न संसार में प्रवेश कर जाता है। यह संसार ई और एस क्वाड्रेंट के लोगों के संसार से बिल्कुल विपरीत है, जहां कड़ी मेहनत, ऊंचे कर और निवेश पर कम मुनाफा पाया जाता है। ज़्यादातर लोगों को यह विश्वास होता है कि बचत करना चतुराई भरा तरीका है और शेयर बाजार में 10% का मुनाफा रोमांचक होता है। इसका कारण सिर्फ वित्तीय शिक्षा का अभाव है। आपका सर्वश्रेष्ठ ROI आपके निवेश पर मुनाफा नहीं है, बल्कि आपकी सूचना पर मुनाफा है।
इसलिए वित्तीय शिक्षा अनिवार्य है, खास तौर पर आगे के संसार की अनिश्चितता के लिए। शिक्षा शब्द के बारे में यह याद रखें, शिक्षा हमें जानकारी को अर्थ में बदलने की शक्ति देती है। सूचना युग में हम वित्तीय जानकारी में डूबे हुए हैं, लेकिन वित्तीय शिक्षा के बिना हम जानकारी को हमारे जीवन के लिए उपयोगी अर्थ में नहीं बदल सकते। अंत में मैं कहता हूँ कि आई क्वाड्रेंट आपके भविष्य के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्वाड्रेंट है। आप आजीविका के लिए चाहे जो करते हो, आप आई क्वाड्रेंट में कितना अच्छा प्रदर्शन करते हैं उसी से आपका भविष्य तय होगा। दूसरे शब्दों में, भले ही आप ई या एस क्वाड्रेंट में बहुत कम पैसे कमाते हो, लेकिन आई क्वाड्रेंट में वित्तीय शिक्षा स्वतंत्रता और वित्तीय सुरक्षा का आपका टिकट है। मिसाल के तौर पर मेरी बहन बुद्ध नन है। वह एस क्वाड्रेंट में शून्य कमाती है, लेकिन वह हमारे निवेश कोर्स में हिस्सा लेती है और लगातार अपनी वित्तीय शिक्षा बढ़ा रही है। आज उसका भविष्य उज्जवल है क्योंकि उसने बैंक में पैसे बचाना और म्यूचुअल फंड खरीदना छोड़ दिया है। अब उसने रियल एस्टेट और चांदी में निवेश शुरू कर दिया है। 2000 से 2010 के बीच 10 वर्ष में उसने आई क्वाड्रेंट में इतना ज़्यादा पैसा कमाया जितना वह कभी एस क्वाड्रेंट में नन के रूप में ज़िंदगी भर में नहीं कमा सकती थी। मुझे अपनी बहन पर बहुत गर्व है। वह पैसे से नन हो सकती है, लेकिन उसे गरीब नन होने की ज़रूरत नहीं है। आगे पढ़ने से पहले बड़ा सवाल यह है, नंबर 1, आप किस तरह के निवेशक हैं? अगर आप जल्दी दौलतमंद बनने के लिए सचमुच गंभीर हैं तो 5 स्तरों को पढ़ें और बार बार पढ़ें। जब भी मैं इन स्तरों के बारे में पढ़ता हूँ तो मुझे हर बार सभी स्तरों पर अपनी थोड़ी थोड़ी छवि दिखाई देती है। मैं न सिर्फ अपनी शक्तियों को पहचानता हूँ, बल्कि उन चारित्रिक दोषों को भी पहचान जाता हूँ जो मुझे पीछे रोके रखते हैं। भारी वित्तीय दौलत की राय यही है कि आप अपनी शक्तियों को मजबूत करें और अपने चरित्र के दोषों को दूर करें। और ऐसा करने का रास्ता यह है कि आप सबसे पहले तो उन्हें पहचानें और यह ढोंग नहीं करें कि आप पूरी तरह से आदर्श और दोष रहित हैं। हम सभी अपने बारे में सर्वश्रेष्ठ सोचना चाहते हैं। मैंने अपने ज़्यादातर जीवन में स्तर 5 का पूंजी बनने का सपना देखा था। मैं जानता था कि मैं यही बनना चाहता था। यह उसी पल हो गया था जब मेरे अमीर डैडी ने मुझे शेयर चुनने वाले और घोड़े पर दांव लगाने वाले के बीच समानता बताई थी। लेकिन इस सूची के भिन्न स्तरों का अध्ययन करने के बाद मैं चरित्र के उन दोषों को देख सकता था जिन्होंने मुझे पीछे रोक रखा था। मैंने अपने भीतर स्तर 4 के चरित्रिक दोष पाए जो दबाव के समय में अपना बसुरा सिर उठा लेते थे। इसलिए कि मैं अपने दोस्तों और अतिरिक्त प्रशिक्षण के मार्गदर्शन से मैंने अपने चरित्रिक दोषों को दूर करना शुरू किया और उन्हें शक्तियों में बदला। स्तर 5 के निवेशक के रूप में मेरी प्रभावकारिता तुरंत बेहतर हो गई। हालांकि आज मैं स्तर 5 के निवेशक के रूप में काम करता हूं, लेकिन मैं अभी पांचों स्तरों को बार बार पढ़ता हूं और खुद को बेहतर बनाने पर काम करता हूं।
आपके लिए एक और सवाल यह है। नंबर 2, निकट भविष्य में आप किस स्तर के निवेशक बनना चाहते हैं? चेतावनी, स्तर 5 का निवेशक बनने का लक्ष्य रखने वाले हर व्यक्ति को इससे पहले स्तर 4 के निवेशक की योग्यताओं को विकसित करना होगा। स्तर 5 तक पहुंचने के मार्ग में आप स्तर 4 को लांघ नहीं सकते। जो भी ऐसा करने की कोशिश करता है वह दरअसल स्तर 3 का निवेशक है। अगर प्रश्न 2 का आपका जवाब वही है जो प्रश्न 1 का था, तो आप वही हैं जो आप होना चाहते हैं। आप निवेशक के रूप में जहां हैं, अगर आप उससे खुश हैं तो आपको यह पुस्तक आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। जीवन के सबसे बड़े आनंदों में से एक वही सुखी रहना है जहां आप हैं। बधाइयाँ। बहरहाल, अगर आप अभी वित्तीय दृष्टि से ज़्यादा जानकारी चाहते हैं और अपनी वित्तीय स्वतंत्रता का पीछा करने में रुचि रखते हैं तो आगे पढ़ते रहें। बाकी बचे अध्याय मूलतः बी और आई क्वाड्रेंटों में आवश्यक गुणों पर ध्यान केंद्रित करेंगे। इन अध्यायों में आप सीखेंगे कि cashflow quadrant के बाएं हिस्से से दाएं हिस्से तक आसानी से और कम जोखिम के साथ कैसे पहुंचा जा सकता है। बाएं से दाएं हिस्से का यह परिवर्तन उन अमूर्त संपत्तियों पर केंद्रित होगा जो दाईं तरफ की मूर्त संपत्तियों को संभव बनाती है। आगे बढ़ने से पहले मेरा एक आखिरी सवाल है। नंबर 3, किम और मैं बेघर थे। 10 साल से कम समय में मिलियनेयर बनने के लिए आपको क्या लगता है हमें किस स्तर का निवेशक बनने की जरूरत थी? जवाब अगले अध्याय में है, जहां मैं वित्तीय स्वतंत्रता की हमारी व्यक्तिगत यात्रा से कुछ सीखने के अनुभव बताने जा रहा हूं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे अध्याय 6 की, जिसका नाम है धन को आंखों से नहीं देखा जा सकता। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और हाँ, साथ ही साथ इस वीडियो को और इस वीडियो की पूरी प्लेलिस्ट को अपने दोस्तों और अपने परिवार वालों को ज़रूर शेयर करें ताकि वह भी इस नॉलेज का भरपूर फ़ायदा उठा सकें।